हेलो फ्रेंड्स, तो हम लोग project बना रहे हैं, तो प्रॉबेबली आज हम लोग project की अपनी इस कोडिंग ख़त्म कर देंगे और उसके बाद मैं आपको कोड भी प्रोवाइड कर दूंगा इसका। ओके, तो यहाँ पर देख लीजिए ये सारी चीज़ें हमने कोडिंग कर ली थी। तो अगर आपने ये सारी चीज़ें अभी तक नहीं देखी हैं तो इसके अभी तक सात पार्ट आ चुके हैं, तो आप उनको पूरा देख लो। ओके, तो सबसे पहले मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि व्हीकल टाइप का एक मैं व्हीकल ऑब्जेक्ट बनाता हूँ और अर्नड मनी टाइप का मैं एक व्हीकल ऑब्जेक्ट बना लेता हूँ यहाँ पर अर्नड मनी। ओके, इसका मैं ई स्मॉल रख देता हूँ। हमने दो वेरिएबल बना लिए हैं और उसके बाद मैं लगाऊंगा इनफाइनाइट लूप, और ऐसा हम लोग बहुत बार कर चुके हैं। मैं लगाऊंगा सिस्टम सी एल एस और उसके बाद हम लोग लगाएंगे स्विच, और स्विच के लिए हम लोगों को बनाना पड़ेगा एक फंक्शन। तो फंक्शन के लिए मैं बनाने वाला नहीं हूँ, जो हमारा बना बनाया project है उसी से मैं क्या करूँगा, कॉपी कर लूँगा। तो यहाँ पर देख लीजिए हमने सब कुछ बना के रखा है। Add vehicle, search, delete, update, list all vehicle, checked all are money, exit and something. Okay, तो मैं इस फंक्शन को यहाँ पर कर लेता हूँ कॉपी। कॉपी करने के बाद इस मीनू फंक्शन को हम लोग क्या करेंगे, इस स्विच के अंदर से कॉल कर लेंगे। तो जो भी यूजर चॉइस इंटर करेगा वो यहाँ पर आ जाएगी। अब हमारे पास टोटल सात चॉइस हैं, तो मुझे सात केस बनाने पड़ेंगे। Case one, case four, case five, case six, case seven और एक होगा डिफ़ॉल्ट। डिफ़ॉल्ट में तो मुझे सिंपली मैसेज दे देना है इनवैलिड चॉइस। ओके, जो केस सेवन है हमारा वो एग्जिट के लिए है। तो मैं क्या काम करता हूँ, एक वेरिएबल बना लेता हूँ ब्रेक इनफाइनाइट लूप, और अगर यूजर ने सेवन चॉइस इंटर किया है तो मैं इसकी सिंपली वैल्यू वन कर दूंगा और ब्रेक कर दूंगा। तो जब ये वाला ब्रेक चलेगा तो क्या होगा, ये वाला जब ब्रेक चलेगा तो हमारा स्विच ब्रेक होगा। ये हमारा स्विच है इनफाइनाइट लूप। तो अगर उस वेरिएबल की वैल्यू वन हो गई है तो मतलब एक ब्रेक और चला दो ताकि हमारा इनफाइनाइट लूप ब्रेक हो जाए। और इसके बाद गेट सी एच लगाना ना भूलें यहाँ पर, ताकि आपको इनवैलिड चॉइस का मैसेज दिखे। बस हमारा यही काम करना है। और यहाँ पर ठीक है, एक बार मैं इसको प्रोग्राम को देख लेता हूँ, हमने कहीं पर और गेट सी एच तो नहीं लगाया है। ओके ओके, ओके फाइन, कुछ भी नहीं है। ओके, तो केस वन पर है ऐड व्हीकल। तो अगर मुझे व्हीकल को ऐड करना है तो मैं क्या करूँगा, व्हीकल के लिए पहले व्हीकल की इंफॉर्मेशन को सेट करूँगा, है ना। तो सेट व्हीकल फंक्शन को मैं कॉल करूँगा, उसके बाद व्हीकल डॉट ऐड व्हीकल को मैं कॉल कर लूँगा, गेट सी एच ब्रेक। ओके, तो ये हमारा क्या हो गया, ऐड व्हीकल। अब सर्च व्हीकल के लिए करना है मुझे काम, तो सर्च व्हीकल के लिए अगर मुझे काम करना है तो सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, आ, तो मैं यहाँ पर एक वेरिएबल बना लेता हूँ व्हीकल नंबर नाम से, और अगर सर्च करना है तो मैं यहाँ पर मैसेज दूंगा सबसे पहले सी आउट, है ना। तो वो व्हीकल नंबर इंटर होगा तो उसे मैं सी इन करके वी एन ओ में इंटर कर लूँगा, है ना। और फिर मैं क्या करूँगा, व्हीकल ऑब्जेक्ट का यूज करके मैं सर्च व्हीकल को कॉल करके उसमें व्हीकल नंबर पास कर दूंगा, राइट। तो ये हमारा हो जाएगा क्या, सर्च व्हीकल। फिर है डिलीट व्हीकल, अपडेट व्हीकल। तो डिलीट के लिए भी मुझे सेम कोडिंग करनी पड़ेगी। Okay, enter the vehicle number to be deleted, और इस बार हम लोग क्या फंक्शन कॉल करेंगे, डिलीट फंक्शन को कॉल करेंगे, है ना। और इसी तरह से अपडेट के लिए टू बी अपडेटेड, और इस बार हम लोग अपडेट व्हीकल को कॉल करेंगे, है ना। फिर उसके बाद list all vehicle, check earned money. List all vehicle में मुझे कुछ नहीं करना है, मुझे सिंपली इस व्हीकल ऑब्जेक्ट का यूज करना है और डॉट लगा करके लिस्ट ऑल व्हीकल को कॉल कर लेना है, गेट सी एच लगा देना है, ब्रेक लगा देना है। और उसके बाद हमें गेट ऑल अर्नड मनी चाहिए, तो मैं earned money dot get all earned money, जो हमने ऑब्जेक्ट बनाया है, है ना, इस तरह से, है ना। तो ये हमारा कोड हो गया। चलिए मैं एक बार इसको फाइनली टेस्ट कर लेता हूँ, लेकिन टेस्ट करने से पहले मैं क्या करूँगा कि जो हमारा ये है इसमें रिकॉर्ड है, इसको मैं पूरा पूरा डिलीट कर दूंगा। ये फाइनल टेस्ट होगा हमारे प्रोग्राम के लिए। ओके, मैं प्रोग्राम को अपने रन करता हूँ, अगर कुछ एरर होगी तो हम लोग एरर को दूर करेंगे।
इसमें कुछ वार्निंग आ रही है, ज़रूर कुछ टाइप कन्वर्जन होगा, अभी मैं इसको चेक करूँगा। तो सबसे पहले अगर मैं लिस्ट ऑल व्हीकल करूँ, देखिए कह रहा फा-, फाइल हैज़ नो रिकॉर्ड, बिल्कुल सही बात है, है ना। चेक अगर मैं अर्न मनी करता हूँ लेट्स से 6, तो देखिए उसमें कुछ पैसा है ही नहीं, तो इसलिए वो प्रिंट नहीं कर रहा है। तो एक तो ये हमें यहाँ पर दिखाना है कि अगर मनी नहीं है तो मैं मैसेज प्रिंट करूँगा, ओके, जिसको मैं अभी करता हूँ। तो हमने लिस्ट भी कर लिया और, और अपडेट और डिलीट सर्च, तो ये सब ऑपरेशन परफॉर्म करने से पहले मैं क्या करता हूँ, मैं ऐड करता हूँ। तो seven zero double seven, let's say मैं कार की एंट्री करता हूँ, कार, और यहाँ पर कार, इस तरह से। तो हमारा रिकॉर्ड ऐड हो गया सक्सेसफुली। अब अगर मैं लिस्ट व्हीकल करता हूँ, देखिए तो एक इन्फॉर्मेशन वो हमें यहाँ पर दिखा रहा है। अगर मैं मनी चेक करूँ तो 6 हमने चॉइस इंटर की है, तो चेक अर्नड मनी, तो यहाँ पर 6 इंटर करने पर वो हमारा यहाँ से प्रिंट नहीं कर रहा है। क्यों नहीं कर रहा है, चलिए उसको देखते हैं। हाँ, कैसे प्रिंट करेगा, देखिए जो ये हमने फंक्शन बनाया है, ये फंक्शन क्या करेगा कि जो कॉलर ऑब्जेक्ट है उसमें मनी को रख देगा। तो अगर उसमें मनी को रख रहा है तो इसके लिए मुझे शो मनी फंक्शन को कॉल करना पड़ेगा। ये देखिए शो अर्न मनी फंक्शन को, है ना, ये हम लोग भूल गए थे, इसीलिए वो नहीं प्रिंट कर रहा था। लेकिन फिर भी अभी हमारे फाइल में एक रिकॉर्ड है, हमारी जो अर्निंग वाली फाइल है उसमें भी है रिकॉर्ड। तो अगर मैं 6 इंटर करूं तो देख लीजिए हमने कार की एंट्री की थी, तो कार के लिए 100 है, बाकी सबके लिए 0 और टोटल में 100 है ना। मान लीजिए मैं एक और रिकॉर्ड ऐड कर देता हूँ, 7076 बस बस और 2, एक और रिकॉर्ड एंट्री हो गई। मान लीजिए मैं एक और कर देता हूँ, 7075 ट्रक ट्रक और थर्ड चॉइस इंटर करता हूँ। ये देखिए अभी मैं 5 को इंटर करता हूँ, देखिए हमारी तीनों इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ रही है, है ना। अब मैं 6 चॉइस इंटर करता हूँ, आप देखिए अभी कार की एक ही एंट्री है तो उसके लिए 100, बस के लिए एक एंट्री है तो 200, ट्रक के लिए एक एंट्री 400 और टोटल जो मनी है ये है। अब अगर मैं एक कार की एंट्री और कर देता हूँ, लेट्स से 7074 मैं यहाँ पर कार की एंट्री कर देता हूँ, तो कार के लिए जो टोटल अर्निंग है वो 200 हो जानी चाहिए, है ना, क्योंकि दो कार हो चुकी है। तो आप देख लीजिए दो कार की अर्निंग क्या है, 200 है, है ना। अब मान लीजिए मुझे सर्च करना है तो पहले मैं देखता हूँ, देखिए 7077, 7076, 54, ये हमारे पास इंफॉर्मेशन है। मान लीजिए मुझे सर्च करना है, सर्च करने के लिए मुझे चाहिए कार नंबर। देखिए उस कार नंबर की जो भी व्हीकल है वो सर्च करके दे रहा है। अगर मैं कोई भी इंटर कर दूँ फोर तो फोर वाला इंटर कर देगा। और अगर मान लीजिए हमने कुछ ऐसा इंटर कर दिया जो है ही नहीं है तो कह रहा है रिकॉर्ड नॉट फाउंड। अगर मान लीजिए मुझे अपडेट करना है तो मान लीजिए मुझे इस लास्ट वाले को अपडेट करना है तो उसका का जो नंबर है वो है सेवन जीरो सेवन फोर और कार है, तो मैं फोर चॉइस इंटर करूँगा तो सेवन जीरो सेवन, तो वो यहाँ पर कह रहा है कि नंबर को अपडेटिंग द रिकॉर्ड. अब व्हीकल नंबर मैं वही रखूँगा, व्हीकल नंबर, और कार था तो मैं कार ही रखता हूँ। और देखिए कह रहा है रिकॉर्ड अपडेटेड सक्सेसफुल, लेकिन इसका टाइम और लास्ट अपडेटेड वाला चेंज हुआ होगा, है ना। देख लीजिए आप, सब कुछ सेम है, लेकिन जो लास्ट अपडेटेड था हमने वशिष्ठ चेंज किया था ना, वो चेंज हो गया है। और आप टाइम देख लीजिए, जो लास्ट अपडेटेड टाइम है और क्रिएटेड टाइम जो है, डेट तो सब कुछ सेम है, टाइम देखिए यहाँ पर one twenty nine forty four है, यहाँ पर थर्टीन थर्टी फिफ्टी सिक्स है। तो ये कितना अमेजिंग है। अगर आपको डिलीट करना है तो आप फाइव से लिस्ट कर लीजिए। मान लीजिए मुझे पहले रिकॉर्ड को डिलीट करना है सेवन जीरो डबल सेवन, तो आप थ्री चॉइस इंटर करिए और सेवन जीरो डबल सेवन करिए। देखिए कह रहा है रिकॉर्ड डिलीटेड, और अगर आप फाइव सर्च कर लो, देखिए seven zero double seven seven delete हो चुका है। अगर आपने कोई ऐसा इंटर कर दिया जो हमारे है ही नहीं है रिकॉर्ड में, तो कहेगा देखिए record not found hence can not delete, है ना। तो सब कुछ ये अमेजिंग बन चुका है, ये बहुत अच्छा बना है। मैं सेवन चॉइस इंटर करके बाहर आ जाता हूँ। और जो भी आपने रिकॉर्ड अपडेट किए हैं आपकी यहाँ पर फाइल्स में, हालांकि आप इसको पढ़ तो नहीं पाओगे, लेकिन हाँ प्रोग्राम अगर यूज़ करोगे तो आप सब कुछ कर सकते हो। तो ये हमने पूरा प्रोग्राम बना दिया है। अब आप इसका कोड आपको अगले वीडियो में मिल जाएगा, जिसमें मैं बता दूंगा कि आपको ये पूरा पूरा कोड कैसे मिलेगा, कहाँ मिलेगा। तो यहाँ पर देखो जो व्हीकल का टाइप है, हमने उसको क्या किया है, वो स्टेटिक है, चेंज नहीं होगा। आप ना व्हीकल की टाइप को भी ऐड करने के लिए भी क्या करो, प्रोग्राम करो और उसको डायनेमिकली फेच करो, क्योंकि जो व्हीकल का टाइप है वो इतना ही नहीं है और हो सकता है। यहाँ पर ये स्टेटिक है, ये कभी चेंज नहीं होगा। आप इसको डायनेमिक करो, व्हीकल के टाइप को भी ऐड करने या डिलीट सर्च करने के लिए सब कुछ के लिए करो। उसी तरह से जो पर्सन पार्किंग में बैठ करके उसको मेंटेन कर रहा है उसके लिए भी आप प्रोग्रामिंग करो, और इस तरह से आप इस project को और आगे एक्सटेंड कर सकते हो। ओके, सो आई होप कि आपको ये अच्छा लगा होगा, आपने सीखा होगा file handling किस तरह से यूज करते हैं project में। तो आप अगले वीडियो में इसकी कोडिंग मिल जाएगी आपको। Thank you.